नमस्कार और स्वागत है आपका मेरी YouTube channel Parth Doshi learning by doing में। तो Data Table का जो पार्ट वन का वीडियो था, उसमें हमने Data Table के बेसिक फंक्शंस और Data Table क्या होता है उसके बारे में समझा। जैसे कि उसे बिल्ड कैसे करते हैं, उसमें डेटा रो ऐड कैसे करते हैं, उसे फिल्टर कैसे करते हैं, हर एक रो को प्रोसेस कैसे करते हैं। आज हम कुछ और एक्टिविटीज के बारे में देखने वाले हैं। तो उसके पहले मैं जो हमने ये पिछले वीडियो में सीखा है Data Table के पार्ट वन के, उन्हें डिलीट कर देना चाहूँगा। तो अभी हमने एक Data Table बिल्ड किया हुआ है यहाँ पर, जिसमें कुछ नाम है और नाम मैं ऐड कर देता हूँ और ये थोड़ा सा हमारे पास डेटा हो जाएगा। ओके, तो हमारे पास दो कॉलम है, नेम और एज। जैसे Data Table हम जानते हैं कि एक कलेक्शन होता है ऑफ रोज एंड कॉलम्स, तो यहाँ नेम और एज है। अब मैं ये चाहता हूँ कि जैसे कि यहाँ पर दो कॉलम्स है, नेम और एज। अभी सबसे पहला मेरा टास्क है जो मैं नोटपैड में लिख देता हूँ, ऐड कॉलम, एक कॉलम ऐड करना चाहता हूँ जिसका नाम होगा एलिजिबल, ठीक है। और मेरा टास्क ये होगा कि जो भी नाम में एज is greater than 18, तो मुझे एलिजिबल कॉलम में वैलिड अपडेट करना है, अगर नहीं है तो इनवैलिड अपडेट करना है और उसे मुझे मेरे एक्सेल फाइल में लिखना है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको टास्क क्या है वो समझ गया जो हमें डेटा टेबल्स की एक्टिविटीज से करना है। एक कॉलम ऐड करना है एलिजिबल और उसमें वैल्यूज अपडेट करनी है फॉर एजेस। तो सबसे पहला और simple task, add data column use करेंगे, Data Table पास करेंगे और कॉलम नेम पास कर देंगे यहाँ पर एलिजिबल, ठीक है। अब हर रो को हम इंडिविजुअली प्रोसेस करेंगे क्योंकि हम हर रो को एक एक करके अपडेट करना चाहते हैं। यहाँ पर हम एक एक्टिविटी यूज करेंगे इफ लूप करके, इफ कंडीशन यूज करेंगे हम लोग, इफ एलिजिबल, ठीक है। यहाँ पर एक कंडीशन, तो जैसा कि हम जानते हैं कि अगर हमें हर एक रो के पर्टिकुलर कॉलम के कोई आइटम को एक्सेस करना है तो हम कैसे कर सकते हैं। तो ये करेंगे हम, कॉलम है हमारा एज, राइट, डॉट स्ट्रिंग करना पड़ेगा, पर हम जानते ये है कि ये हमारा एक इंटीजर है जो हमें एक पर्टिकुलर नंबर से कंपेयर करना है, तो इसको हम आगे दे देंगे सी इंट। सी इंट यानी कि वो उसे इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा।
C int greater than 18 हमें इक्वल टू 18 नहीं चाहिए, हमें ग्रेटर देन 18 चाहिए। अब Data Table में उस पर्टिकुलर कॉलम में वैल्यू कैसे अपडेट होगी? तो सबसे पहले तो हमने कॉलम ऐड कर दिया ऐड डेटा कॉलम यूज़ करके। हमने उसे लूप कर दिया for each row data table use करके। अब अपडेट करने के लिए एक एक्टिविटी है जो काफ़ी बार कई लोगों को अपने प्रोजेक्ट्स में याद नहीं रहती है, वो है अपडेट रो आइटम। ठीक है, आपको वैल्यू क्या अपडेट करनी है? अगर ग्रेटर देन 18 है आपको वैलिड अपडेट करना है। इसे ही सेम मैं कॉपी करके पहले यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। अगर ग्रेटर देन 18 नहीं है तो हमें इनवैलिड अपडेट करना है। ठीक है, कौन से रो में? तो करंट रो आप यहाँ पास कर सकते हो, करंट रो में अपडेट करना है और कॉलम का यहाँ आपको नेम पास करना है। जैसे आप प्रॉपर्टीज़ में देख सकते हो कॉलम नेम तो मेरा है एलिजिबल। ठीक है, इसे मैं यहाँ से कॉपी करूँगा, यहाँ जाऊँगा और यहाँ भी पेस्ट कर दूँगा। तो अब मैंने क्या किया, अब इसको हम वापिस से समझते हैं। मैंने एक Data Table बिल्ड किया, मैंने उसमें अपना एलिजिबल कॉलम ऐड कर दिया, फिर मैंने उसको लूप करके एक कंडीशन लगा दी कि एलिजिबल अगर ग्रेटर देन 18 है वैलिड अपडेट कर दो, नहीं है इनवैलिड अपडेट कर दो। उसके लिए मैंने क्या वैल्यू पास करनी है वो पर्टिकुलर रो के वो पर्टिकुलर कॉलम के लिए, वो मैंने दे दिया। तो यहाँ वैल्यू दे दी, यहाँ रो दे दिया और यहाँ पर कॉलम का नाम दे दिया। तो अब हम दो राइट रेंज फिर यूज करेंगे, एक हमारा जाएगा एलिजिबल डॉट एक्सएलएसएक्स, ये मेरे फ़ाइल का नाम है। Data Table dt data होगा शीट वन में, या हम ऐड हेडर्स भी करेंगे क्योंकि हमें हेडर्स भी चाहिए। इसे मैं कॉपी करूँगा और सब प्रोसेसिंग के बाद यहाँ लास्ट में पेस्ट करूँगा, पर यहाँ मुझे शीट टू में डेटा डालना है ताकि हमें वो डिफरेंस पता चले। तो उम्मीद करता हूँ कि ये कोड आपको समझ गया है और अभी मैं इसे रन करता हूँ और हमारी आउटपुट फ़ाइल तैयार हो चुकी है। जैसा पिछले वीडियो में अगर आपने देखा होगा मैं आउटपुट फ़ाइल यूज कर रहा था, इस बार एलिजिबल फ़ाइल है। तो एलिजिबल फ़ाइल में देखते हैं हमारा आउटपुट आया है या नहीं। तो ये देख सकते हैं बिना कॉलम ऐड किए ये हमारा पहला फ़ाइल है और कॉलम ऐड करने के बाद जैसा आप देख सकते हैं हमने हर डेटा अपडेट किया और वैलिड इनवैलिड भी अपडेट हो चुका है। ये सिनेरियो आपके बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में बहुत बार आएगा जिसमें आपको ये चीजें इंप्लीमेंट करनी होगी। तो उसके लिए ये दो जो एक्टिविटीज है वो ये वीडियो में एक कॉम्बिनेशन में मैं बताना चाहता था।
ऐसी और एक्टिविटीज है जो मैं Data Table की बताना चाहता हूं, पर मैं हर वो पर्टिकुलर सेट ऑफ एक्टिविटीज जो एक साथ यूज हो सकती है और आसानी से समझ सकते हैं, इसलिए मैं पार्ट्स में वीडियो बना रहा हूं। तो पार्ट टू के लिए इतना ही काफी है कि कॉलम कैसे ऐड करते हैं और Data Table में वैल्यूज अपडेट कैसे करते हैं बेस्ड ऑन सम कंडीशंस, और फॉर लूप कैसे यूज करते हैं स्पेसिफिकली फॉर Data Table. उम्मीद करता हूं आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया हो और आप चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हो नए UiPath Hindi वीडियोस देखने और सीखने के लिए। तो बहुत ही धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।